अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel.
Foodandhealth.
जब भी हम सैंडविच की बात करते हैं तो हमारे जहन में ब्रेड का ख़याल आता है, क्योंकि ब्रेड के बिना तो सैंडविच बन ही नहीं सकता। लेकिन ऐसा नहीं है। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करूँगी ये नो Bread Sandwich की रेसिपी है। ये रेसिपी झटपट से ब्रेकफास्ट के लिए आप तैयार कर सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें एक कप सूजी लेनी है। नॉर्मल सूजी है, ना बहुत मोटी ना बारीक। इस सूजी को आधा कप दही से अच्छे से भिगो देना है और अगर दही पतली है तो पूरा एक कप ले लीजिए, अगर गाढ़ी है तो आधा कप ले लीजिए। उसके बाद इसमें आधा कप पानी मिला करके इसका अच्छे से एक बैटर तैयार करना है और सूजी को फूलने के लिए छोड़ देना है। तो सूजी फूलती है, थोड़ा टाइम लेती है, हार्डली टेन मिनट्स इसको छोड़ना पड़ेगा। और उसके बाद इसमें अभी हम धनिया पत्ता ऐड कर देंगे फ्लेवर्स इसके एनहांस करने के लिए, और वन टीस्पून इसमें salt भी ऐड कर देंगे। बस यही फ्लेवर्स इसमें जाएंगे। सूजी को अच्छे से मिक्स करके हमने फूलने के लिए रख देना है। यहाँ पे आप जो दही इस्तेमाल कर रहे हैं वो हल्की सी अगर खट्टी होगी तो वो चलेगा, उससे अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। अदरवाइज़ नॉर्मल भी दही है तो वो भी ठीक है। अब हम कर लेते हैं अपने सैंडविच की स्टफिंग की तैयारी। उसके लिए ये कुछ chopped onion, कुछ ग्रीन चिलीज़, धनिया और अदरक हमें चाहिए। एक पैन में थोड़ा सा टू टीस्पून के करीब मैंने ऑयल डाला है, हींग, इसमें ज़ीरा और थोड़े से मस्टर्ड सीड्स डाल के क्रैकल कर लेने हैं। और फिर ये जो चॉप्ड चीज़ें मैंने दिखाई थी, onion, green chilli, corriander leaves और अदरक, इस सब को डाल करके अच्छे से सौते कर लेना है। और इसमें हल्दी डालेंगे और हम इसमें red chilli powder डालेंगे और इसके बाद इसमें salt डालेंगे। और चार से पाँच boiled potatoes को ग्रेट करके रखा हुआ है, उसको इसमें ऐड कर दूंगी। अब बहुत अच्छे से इस मसाले में इन आलू को मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद ये बेहतरीन सी हमारी स्टफिंग तैयार हो जाएगी और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। थोड़ा chaat masala और roasted cumin powder भी ऐड कर दें। बस ये हमारा स्टफिंग तैयार है। इतने हमने आलू की स्टफिंग तैयार की है, इतने ये सूजी भी फूल गई है। अब लास्ट में इसमें वन फोर्थ टी स्पून मैंने baking soda ऐड किया है। आप चाहें तो इनो भी ऐड कर सकते हैं, वो हाफ टी स्पून जाएगा। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर दें। सूजी की कंसिस्टेंसी को थोड़ा थिक ही रखें और मिक्सिंग बहुत अच्छे से करें। इसके बाद हमने जो आलू तैयार करके रखे थे वो भी ठंडे हो चुके हैं। इनको बस इस तरह से थोड़ा सा ये ईजिली स्टफिंग इनकी हो जाए, इस तरह से एक स्क्वायर शेप में सेट करिए और इनको ट्रायंगल में डिवाइड कर दीजिए। इससे इसको ऐसे ही एज it is उठा करके हम अपनी सैंडविच में लगा देंगे और हमारी सैंडविच की स्टफिंग बेहतरीन तरीके से चारों तरफ फैली हुई आएगी।
ये सैंडविच टोस्टर है जिसमें मैं सैंडविच बनाऊंगी। आप एक नॉर्मल जो गैस वाला टोस्टर होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं और ये भी। तो यूज़ करने से पहले अच्छे से ऑयल से ब्रश कर लेना है। उसके बाद इस तरह से हम जो सूजी है उसको इस पर फैला देंगे। सूजी को फैलाते वक्त ये ध्यान रखना है कि जो किनारी है उस तक नहीं फैलाना है, थोड़ा उससे नीचे ही रखना है। और सारे बैटर को इस तरह से स्प्रेड करके फिर हमने जो ट्रायंगल उसका आलू का तैयार किया था उसको इसमें ऐसे प्लेस कर देना है। सारे ही ट्रायंगल्स को हम इस तरह से प्लेस कर देंगे और उसके बाद इस पे ऊपर से हम सूजी का बैटर स्प्रेड करेंगे। तो इसको हमें डालते हुए यही ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो ना करे हमारी सूजी। इस तरह से इसको एडजस्ट करते हुए हमने इसमें बैटर को पोर करना है। यकीन मानिए ये सैंडविचेस बहुत टेस्टी लगती हैं और बहुत अच्छे से जल्दी से एकदम बन जाती हैं। बच्चे बड़े सभी शौक से खाते हैं इसको। तो ब्रेड की सैंडविच तो हम अक्सर खाते हैं, एक तरह एक बार आप इस तरह से सैंडविचेस को बना करके देखें। ये ब्रेड वाली सैंडविच से भी ज़्यादा जल्दी तैयार हो जाती है, उससे भी कम टाइम लेती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। तो ये वाली रेसिपी एक परफेक्ट रेसिपी है अर्ली मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए और बच्चों के टिफ़िन के लिए। अब ये सारी सैंडविचेस सेट हो गई हैं, इसको मैं बंद कर दूंगी टोस्टर को फाइव मिनट्स के लिए और ये पाँच मिनट में एकदम बेहतरीन सिक्के तैयार हो जाएंगी। मैं भी आपको दिखाती हूँ, ये पाँच मिनट ही लेती हैं, इससे ज़्यादा नहीं लेती हैं। ये देखिए कितनी बेहतरीन सिक्के आई हैं, कितना अच्छा टेक्सचर है और दूर से ये देखने में बिल्कुल ऐसे लग रही है जैसे हमने इसको ब्रेड से ही बनाया है, लेकिन ये खाने में ब्रेड से ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। बस इनको हम बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से मैंने सारी सैंडविचेस को प्रिपेयर कर लिया है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करें और शेयर करें अपनों से इस रेसिपी को। अब मेरा चैनल अगर अभी अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी सारी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिले। सारी सैंडविचेस तैयार हो गई हैं। अब इनको एक हम बेहतरीन सी Tempering में थोड़ा सा टॉस करेंगे जिससे ये बेहद टेस्टी होने वाली हैं। उसके लिए बस बहुत हल्का सा ऑयल ड्रिजल करेंगे, उसमें राई दाना डालेंगे और नमक, मिर्ची, हल्दी पाउडर और हरा धनिया। आप चाहें तो हरा धनिया पत्ता की जगह करी पत्ता भी डाल सकते हैं या दोनों भी डाल सकते हैं। इसके बाद ये एक बेहतरीन सा मसाला तैयार हो जाएगा और इसमें हम अपनी सारी सैंडविचेस को टॉस कर लेंगे दोनों तरफ से। तो बहुत अच्छा कलर आता है, तो टेक्सचर तो बढ़िया होगा ही होगा, उसके साथ इसमें टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। ये कुछ कुछ मसाला इडली टाइप भी लगेगी खाने में और ये बहुत टेस्टी लगेगी। तो सारे सैंडविचेस को मैं इस तरह से टॉस कर लूँगी इसमें।
और हमारी गर्मा गर्म सैंडविचेस खाने के लिए तैयार हो जाएंगी। इनको टॉस करते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये जो Tempering है इसे हमें बिल्कुल भी तेज़ फ्लेम पे नहीं बनाना है। हमारी जो गैस की फ्लेम है वो बिल्कुल मीडियम लो रहेगी। अगर थोड़ा सा भी तेज़ लगे आपको अपना पैन या कढ़ाई तो गैस को ऑफ़ कर दें। ये बल बस गर्म होना चाहिए, हल्का सा, तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो सब जल जाता है और बहुत ज़्यादा धुआं हो जाता है। आप इस तरह से इनकी प्लेटिंग करें, इनको सॉस के साथ, चटनी के साथ, जैसे आपको अच्छा लगता है वैसे इनको सर्व करें और इन्जॉय करें। बाकी अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिलीज़ उस तरह, उस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। बड़ों के लिए बना रहे हैं तो आप इनको खूब चटपटा बनाएं। अब देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। बेहद स्पॉन्जी है, बेहद सॉफ्ट है और एकदम बहुत ही बढ़िया है खाने में। आप इस रेसिपी को ट्राई करें और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। फिर मिलती हूँ मैं आपसे ऐसी कोई और टेम्पटिंग सी रेसिपी के साथ। Thanks for watching the video. Take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।